नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Ttc vs Tcc के बीच जो खेला जाएगा असम मेंस T20 का मैच। गाइस, ये ग्रुप बी का मैच होगा जहाँ पे दोनों टीम ना डेब्यू करने वाले इस सीरीज़ में, ठीक है। तो हमें क्या करना है गाइस, हमें ना एक बैलेंस टीम बनाना है। मोस्ट प्रोबेबली ये मैच थोड़ा सा टीटीसी जो है ना वो थोड़ा सा मुझे बेटर लग रहा है। जो ये वाला टीम है ना टीटीसी, मैंने यहाँ पे क्या रिकॉर्ड रखा रखा हूँ आपके लिए। असम 50 ओवर फॉर्मेट में जो लास्ट टूर्नामेंट खेला था दोनों टीम, उसमें क्या कुछ परफॉर्मेंस था बेस्ट प्लेयर्स का। ये जो होगा ना, ये I think one of the finest parameter होगा इस टूर्नामेंट के लिए और इस मैच के लिए भी। तो यहाँ से हम लोग देखेंगे कौन सा टीम बेटर परफॉर्म करते हुए दिखा, कौन से प्लेयर्स बेटर थे, बॉलर्स कौन से बेटर थे, प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर देखेंगे, देखेंगे ओवरऑल रिकॉर्ड्स। यहाँ पे हम लोग एज भी आपको गाइस प्रोवाइड किया गया है वीडियो में, साथ ही साथ प्लेयर्स के ओवरऑल रिकॉर्ड भी प्रोवाइड किया गया है। सेम, uh, मिलेगा आपको प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर, फिर इनके records and captain vice captain choices. तो पूरा वीडियो अगर आप ध्यान से देखोगे ना, एक बहुत बेटर टीम आप खुद अपने से क्रिएट कर पाओगे। तो मेक श्योर करना आप वीडियो अंदर देखो। बट मैं ना इस मैच का आपको फाइनल टीम 9 बजे मैच स्टार्ट होगा उसका 3 मिनट पहले दूंगा, उससे ज़्यादा पहले मैं नहीं देता ताकि वो कॉपी बहुत ज़्यादा ना हो जाए, ठीक है। तो गाइस मैं मानता हूँ कि आप वीडियो देखो, एक बेटर टीम क्रिएट करो, साथ ही साथ फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ। सिर्फ इस मैच का नहीं, Oman D ten and Assam men's club दोनों का आपको फाइनल अपडेट मिलेगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक पिन किया हुआ है ना ब्लू कलर का, उससे आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। और आप चाहो तो सर्च भी कर सकते हो टेलीग्राम पे जाके एट द रेट लगा के @teamsfdf। तो आता हूँ मैं इस मैच के एनालिसिस में। अमीगांव क्रिकेट स्टेडियम गुवाहाटी में खेला जाएगा, 9 बजे ये मैच स्टार्ट होगा। इस ग्राउंड पे ना आइडियली बहुत ही कम रन बन रहे हैं और विकेट बहुत ज़्यादा गिर रहा है, ये सबको मालूम है। बट एक चीज़ जो आपको समझना पड़ेगा, अगर टीटीसी बैट फर्स्ट किया तो इनका भी विकेट गिरेगा, इनके पास भी बहुत अच्छे बैट्समैन है, ऐसा नहीं है। बट अगर ये टीम चेस किया ना, ऐसा हो सकता है टीसीसी इतना ही कम रन बनाए, मतलब 70 से 90 के बीच, जो टीटीसी चेस कर सके। मतलब उस कंडीशन में शायद हम लोग इनके थोड़े से कम बॉलर लेंगे। बट अगर बॉल फर्स्ट होता है ना टीसीसी का, तो हमें इक्वल नंबर ऑफ बॉलर्स लेके चलना है। तो इस पॉइंट में मैं एक एक करके डिस्कस करूंगा। लाइक करके स्टार्ट रखना ताकि जो मोटिवेशन है वो हाई रहे और वीडियो बहुत अच्छा बने। आई होप गाइस आप भी बहुत अच्छा विन कर पाओ। एंड फ्यूचर मैच के लिए, फ्यूचर अपडेट के लिए टेलीग्राम भी ज्वाइन हो जाना। एवरेज स्कोर 100 से 130 रन है इस ग्राउंड पे, जहाँ पे चेजिंग मुश्किल हो रहा है बट इम्पॉसिबल नहीं है। अगर वीक टीम पहले इनिंग्स में बैटिंग करेगा और बहुत कम रन बनाएगा तो शायद चेजेबल है। टीटीसी से लास्ट टूर्नामेंट जो ना 30 ओवर के कुछ मैच, कुछ 40 और कुछ 50 हुआ था, तो उस टूर्नामेंट में क्या हुआ था, शिवम हाईएस्ट रन बनाए थे 4 मैच में 47 का एवरेज, 142 रन। कहाँ पे खेलेंगे, वन डाउन खेल सकते हैं। आयुष का था 4 मैच में 91 रन, अभिलाष का 4 मैच में 87, अमित का था 4 मैच में 64। ये तीनों आपको एज अ ऑलराउंडर प्ले करते हुए दिखेगा। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, ये कौन सा फॉर्मेट में था? थर्टी टू फिफ्टी ओवर्स के मैच थे। और ये क्या होगा? सिर्फ ट्वेंटी ओवर्स के मैच है, मतलब यहाँ पे बैटिंग के चांसेस नीचे के बैट्समैन को थोड़े से कम आएंगे। बेसिकली अभिलाष, अमित और गाइस आयुष, खास करके अभिलाष और गाइस अमित बहुत ही नीचे बैटिंग करते हैं, ठीक है। अभिलाष बहुत नीचे करते हैं और अमित मिडिल ऑर्डर में। टीसीसी में आपको प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर दे दूंगा, डोंट वरी। टीसीसी से रोहित सिंह ने सबसे ज़्यादा रन बनाया। रोहित सिंह ने चार मैच में उनचालीस का एवरेज से एक सौ चौवन रन, बहुत डिसेंट माना जाएगा इस कंडीशन में। मंसूर का फोर मैच में फोर्टी एट का एवरेज से one forty five run. Arnab Nath, Moina और गैस सम्राट, ये जो सम्राट है ना ये बॉलिंग सेक्शन में मिलेंगे but as a allrounder play करने वाले। टॉप बॉलर, ये पार्ट मुझे सबसे इंपॉर्टेंट लगता है और इनको ना मैं अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करूँगा। अभी चक्रवर्ती लेस सिलेक्टेड पॉइंट वन, मैं मेरी टीम का तो पर्सनली शायद कैप्टन भी बनेगा अभी चक्रवर्ती। चार मैच में ग्यारह विकेट था। अमन छेत्री का चार मैच में दस, जनता का सेफेस्ट कैप्टन पिक है, कोई गलत नहीं है, इनको बनाना है। अमित सिन्हा का चार मैच में छः, अभिलाष गोगोई चार में चार और आकाश छेत्री का था चार मैच में तीन गाइस, ठीक है। टीसीसी से राजा मलिक का चार मैच में आठ विकेट था, सम्राट चार मैच में छः विकेट, दोनों आपके लिए पंत हो सकते हैं। शुभम चार मैच में पाँच, महीना का तीन में चार और यू बसफोर का चार में तीन। अब टीटीसी से बैटिंग ऑर्डर्स अगर देखोगे ना, आयुष ओपन करेंगे किसके साथ? निहार के साथ। शिवम मित्तल वन डाउन, अमन छेत्री, अमित सिन्हा, अभिलाष गोगोई, रियाजुद्दीन कल्याण, अभी चक्रवर्ती आने वाले बैटिंग ऑर्डर्स में। ध्यान देना इनके पास ज़्यादातर कैसे बैट्समैन है, तीन राइट हैंडेड बैट्समैन, सिर्फ एक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, फिर राइट हैंडेड बैट्समैन का जरिया, मतलब ओपोनेंट से जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होगा वो पंत प्ले कर सकता है, इवन लेग स्पिनर्स। तो इस टीम से अगर देखोगे आयुष अग्रवाल को हम लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि से फिलहाल हाईली सिलेक्टेड है। फिफ्टी एट मैच में डोमेस्टिक में ट्वेंटी नाइन का एवरेज से तेरह सौ ग्यारह रन है। निखिल का ज़्यादा रन नहीं है, एवरेज एज भी कम है, एवरेज भी कम है, ठीक है। अफवान फिलहाल इग्नोर करेंगे। अमित सिन्हा आसाम स्टेट प्लेयर है, पॉइंट वन बहुत इंपॉर्टेंट है, लेस सिलेक्टेड है। फिफ्टी फाइव मैच में फोर्टी टू का एवरेज से बहुत ज़्यादा रन है। नंबर ऑफ ओवर्स बहुत डिसेंट है, फिफ्टी फाइव मैच में दो सौ दो और विकेट भी डिसेंट है। क्या करते हैं, right arm off spin, opponent के पास कुछ लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, मैं दिखाऊंगा आपको। तो ये इस मैच में बॉलिंग करते हुए दिख सकता है ज़्यादा और गैस अच्छा खासा पंत होगा इस मैच में एज अ वाइस कैप्टन और कैप्टन। अभिलाष चौवन मैच में नब्बे विकेट है, नंबर ऑफ विकेट बहुत ज़्यादा है। असम टी ट्वेंटी में इनका डिसेंट परफॉर्मेंस था, शायद लास्ट पाँच मैच में दो मैच में इनको विकेट मिला था। बीस के एवरेज से रन करते बट बैटिंग थोड़े से नीचे करते तो शायद बैटिंग से चांसेस ना मिले। एज डिसेंट है, तो ये दोनों आपकी टीम में हो सकता है, अभिलाष गोगोई, अमित सिन्हा। निहार नारा फिलहाल मैं इग्नोर करूंगा, चौंसठ मैच में एवरेज डिसेंट है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो अगर आपको पंत कुछ बैटिंग से पॉइंट है, बट मैं प्रेफर करूंगा कि मैक्सिमम बॉलर कवर करके चलूँ। रियाजुद्दीन सेम बात है, ज़्यादा बैट्स बैटिंग से परफॉर्मेंस है तो फिलहाल इग्नोर करेंगे। शिवम मित्तल डिफेंशियल हो सकता है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है। असम टी ट्वेंटी में इन्होंने अच्छा नहीं खेला था बट रिसेंटली इन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छा क्रिकेट खेल के आ रहा है। विशाल गुप्ता फिलहाल इग्नोर कर देंगे क्योंकि दस मैच में केवल बारह ओवर है। अमन छेत्री असम टी ट्वेंटी में अच्छा बॉलिंग किया था, साठ मैच में इन्होंने एक सौ ग्यारह सौ इकसठ रन है, चौबीस का एवरेज। बैटिंग थोड़े से कमी करते हैं बट हम बॉलिंग से अच्छे नंबर ऑफ ओवर्स है और विकेट भी डिसेंट है, हम लोग ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में किसको, अमन छेत्री को। कल्याण का डिसेंट रिकॉर्ड है, बहुत हाई नोट्स नहीं है, नंबर ऑफ ओवर्स थोड़े से कम है, फिलहाल इग्नोर करेंगे। और लास्ट टूर्नामेंट में दोनों ने बॉलिंग ज़्यादा कराया नहीं था। आकाश छेत्री चौवालीस मैच में नंबर ऑफ ओवर्स बहुत है और विकेट देखो यार, बंदा ये जो है ना डिफरेंशियल हो सकता है क्योंकि ये लेग स्पिनर है, ठीक है, क्योंकि इस ग्राउंड पे स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रहा है। और लास्ट मैच में तो जो परवेज़ अजीज वगैरह टीम था उसमें तो सभी स्पिनर्स ने बॉल डाला था, सिर्फ एक ओवर पेसर ने डाला था, ठीक है। तो हो सकता है ये भी दिन का पहला मैच है तो शायद यहाँ पे भी बॉलिंग बॉल स्पिनर्स ज़्यादा बॉलिंग करते हुए दिखे आपको। अभिलाष अभिषेक कुमार क्या करते हैं, राइट आर्म मीडियम, सोलह मैच में तैंतीस विकेट है, नंबर ऑफ ओवर्स बहुत डिसेंट है। टीम के पास ज़्यादा राइट आर्म मीडियम होंगे नहीं तो मुझे लगता है कि शायद बॉल फर्स्ट कराएगा तो ये डेथ भी करा सकता है आपको, ठीक है। अब प्राचीर चिंगामाई छब्बीस मैच में नंबर ऑफ ओवर्स डिसेंट है, विकेट है, बट छब्बीस मैच में तीस विकेट अगर कंपेयर करोगे तो बहुत ज़्यादा है नहीं इनके मुकाबले, ठीक है। रितन फटोवाला छोड़ दो, अभी चक्रवर्ती मैं क्यों कैप्टन बनाऊंगा, 83 मैच में 149 विकेट है, कमाल कमाल लाजवाब कोई विकेट है, ओवर अच्छा है। असम टी ट्वेंटी के हर मैच में विकेट मिला था और ना ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, मेरा सबसे पसंदीदा बॉलर होता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो ये बढ़िया सा कैप वीसी होगा और इस मैच में I think one of the best punt होगा as a cap VC. T C C से अगर देखोगे ना, अर्नब ओपन करते हुए करने वाले शुभंकर वन डाउन, फिर मंसूर, फिर रोहित सेन, सम्राट विश्वास और राजा मलिक के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड रहेगा, बैट बॉल दोनों तरफ से, ठीक है। और फिर उत्तम बसपोर हिटिंग कराएगा। बैटिंग में देखोगे तो अर्नबनाथ सरकार का टू नाइनटीन का एवरेज है, एज थोड़े से कम है, फिलहाल जनता का सिलेक्टेड और जो हमें लग रहा है क्या आयुष अग्रवाल विकी अगर कराएगा तो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग करता है, ज़्यादा स्पिनर है उनके पास तो शायद वो ज़्यादा पॉइंट भी दे सकते हो विकी से। रोहित सिंह का ट्वेंटी नाइन का एवरेज डिफरेंशियल हो सकता है बट एज कम है, यंग प्लेयर है, देखना पड़ेगा एक आधा मैच। मोहम्मद मसूर अली ज़्यादा रन है नहीं, पाँच मैच में one forty nine run, differential try करना है तो कर सकते हो। मोइना बेसफर पंद्रह मैच में ना नंबर एवरेज देखो इनका डिसेंट है, बहुत ख़राब नहीं है, पॉइंट वन पॉइंट टू क्या है ना, इक्यावन ओवर है, मतलब पंद्रह मैच में इक्यावन ओवर मतलब पाँच मैच में तीन चार ओवर के आसपास, तीन से ज़्यादा ओवर, तेरह विकेट है। स्पेशली बॉल फर्स्ट डेथ में भी आ सकते हो तो हम लोग ट्राई कर लेंगे। शुभंकर का एज बहुत ही ज़्यादा कम है, फिलहाल हाईली सिलेक्टेड है, बॉलिंग भी करा ले सकता है बट पार्ट टाइमर है, प्योर बॉलर नहीं है। सुजीत नंदी थर्टी सिक्स मैच में सोलह ही ओवर है तो क्यों हम लोग लेंगे, नहीं लेंगे। राहुल तलुकदार सेम बात है, मुझे ना बैटिंग सेक्शन से भी ना जो बॉलिंग ऑप्शंस मिल रहे हैं ना मैं पहले उनको कवर करूँगा। असीम दास भी दस मैच में इक्कीस ओवर है बट दस विकेट है तो ट्राई कर सकते हो। बट राजा मलिक मुझे बहुत डिफरेंट लग रहा है, इक्कीस मैच में उनचालीस विकेट है। देखो ये ना क्या है राइट आर्म मीडियम, और मुझे लगता है ये टीम थोड़ा सा थोड़ा सा वीक है, तो हो सकता है कि ये टीम अगर फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करे उस कंडीशन में राजा मलिक आपके लिए डिफ़ॉल्ट है क्योंकि वो डेथ में आ सकते हैं, ये एक चांसेस है। बट वहीं पर अगर सेकेंड इनिंग्स में बॉलिंग हो गया ना उस कंडीशन में गाइस कुछ रिस्क भी हो सकता है। एक और बात मैं आपको बता रहा हूँ, ये सभी प्लेयर्स की रिकॉर्ड ना सेम ऑफिशियल स्टेट से लाया गया, सब किसी को मैंने इससे पहले खेलते हुए नहीं देखा, ज़्यादातर प्लेयर्स को अमन छेत्री जैसे एक आधा को मैंने देखा था।
तो क्या हो सकता है ना, थोड़ा जो स्टैट्स है ना, जो राइट आर्म मीडियम है या राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, थोड़े आगे पीछे हो सकते हैं। तो आप जो इंपॉर्टेंट बॉलर है जैसे कि राजा मलिक हो गया मुझे लग रहा है, तो इनको कवर करके चलो। अगर मेरे से कुछ गलती होता है तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करता हूँ कि बेस्ट और प्रॉपर रिजल्ट देने का, बट अक्सर जो ऑफिशियल स्टैट्स है उसमें नाइन्टी नाइन परसेंट सही होता है, बट एक आधा प्लेयर अगर पूरा टूर्नामेंट में देखोगे दो से तीन प्लेयर होता है, दो सौ चार सौ प्लेयर में दो से चार प्लेयर होते हैं जिनके रिकॉर्ड्स थोड़े ऊपर नीचे होते हैं, जैसे कि राइट आर्म मीडियम हो गया, राइट आर्म ऑफ स्पिनर वगैरह। तो माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। शुभम दास अगर देखोगे सत्रह मैच में बाईस विकेट है, राइट आर्म मीडियम है, नंबर ऑफ ओवर्स डिसेंट है, तो ये बंदा आपको बॉलिंग करते हुए दिखना चाहिए। विशाल दे को इग्नोर करेंगे, राजा कर्मकर इग्नोर। प्रेम चौहान उन्नीस मैच में ना इकसठ ओवर है बंदे का और तीस विकेट है। देखो दो चीज़ समझो आप, पहला चीज़ है ये लेफ्ट आर्म मीडियम है, सब राइट आर्म मीडियम के बीच में ये एक होंगे लेफ्ट आर्म मीडियम, तो ऐसा हो सकता है कि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स निकले। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है बिकॉज ये लेफ्ट आर्म मीडियम तो शायद ये डेथ में भी आ सकता है क्योंकि ऑकवर्ड एंगल क्रिएट करेगा, ठीक है, और team variation variety of number bowlers को ट्राई करेगा। एज इनका डिसेंट है, तो ये आपकी टीम में होना चाहिए प्रेम चौहान। सम्राट विश्वास एज कम है बट 25 मैच में ना इक्यावन विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इस टीम के पास बहुत कम है, तो आइडियली ये आपको ओवर कंप्लीट कराते हुए दिख सकता है। ओपोनेंट के पास ज़्यादातर राइट हैंडेड बैट्समैन है, तो एक और चांस है कि इनका ओवर भी कंप्लीट होते दिखे और बैटिंग से भी इनका कुछ परफॉर्मेंस रहा है। Usman Basfor right arm medium है बट बाईस मैच में चौंतीस विकेट है, नंबर ऑफ ओवर्स डिसेंट है, एक्सपीरियंस है, तो हाई चांस है कि डेथ में भी आ सकता है, तो हम लोग इनको ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक है। कैप्टन चॉइस में मैं मानता हूँ Abhi Chakraborty very very decent pick है। अमन छेत्री जो है ना वो पब्लिक का पिक है, तो आई थिंक सेफ भी है क्योंकि उनका रिकॉर्ड भी तो लास्ट मैच में अच्छा ही था ना, लास्ट टूर्नामेंट में चार मैच में दस विकेट के करीब था। एस विश्वास मस्ट ट्राई गाइस, क्योंकि ये जो बंदा है ना, मैंने यहाँ पे फिर से दिखा रहा हूँ क्या करते हैं। एक तो है पसंदीदा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, ऊपर से इस टीम के पास ज़्यादा लेफ्ट हैंडेड और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है नहीं, तो चार ओवर भी कराएगा। ऊपर से इस टीम के पास ओपोनेंट के पास बहुत सारे राइट हैंडेड बैट्समैन हैं और यहाँ पे भी काम करेंगे, ये बैटिंग से भी पॉइंट देगा। अगर ये टीम के पास आओगे ना तो देखोगे तो एक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, दो है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन, तीन है, मतलब जो ओपोनेंट के लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है ना उनको यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो भी सकता है बॉलिंग करने में। पॉइंट वन होगा ऐसा नहीं है बट हो सकता है। जो ओपोनेंट के राइट आर्म ऑफ स्पिनर होंगे ना वो यूज़ होंगे इस मैच में बहुत ज़्यादा, बट यहाँ पे फिर से सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है, मतलब यहाँ पे बॉलिंग अगर कराएगा ना तो विकेट मिलेगा ओपोनेंट के जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। एक और बात, इनके पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स सम्राट विश्वास है और ओपोनेंट के पास बहुत सारे राइट हैंडेड बैट्समैन है, मतलब क्या होता है ना इनको बॉलिंग करने के लिए आ जाएंगे सम्राट और आई थिंक मैच में विकेट भी निकाल ले, ठीक है। और भी कुछ अपडेट होगा आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। फिलहाल रहेगा मेरा वीसी अमन छेत्री, कैप्टन अभि चक्रवर्ती, ए कुमार। देखो अभि चक्रवर्ती ओपोनेंट के पास ना कुछ लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, यहाँ पे एक इशू हो सकता है, अदरवाइज अभि चक्रवर्ती से बेटर बॉलर दोनों टीम के पास अवेलेबल है नहीं। ए दास है हमारे पास, आर मलिक है हमारे पास, हमारे पास है सम्राट विश्वास, पी चौहान। मैंने इनका अगर बॉल फर्स्ट हुआ ना तो ठीक है, अदरवाइज़ ना यहाँ से हम लोग इनको या फिर असीम दास, असीम दास खास करके मैं शायद रोटेट करूँ और इनसे ना एक एक्स्ट्रा बॉलर लूँ। आकाश छेत्री अगर खेलता है तो बेशक आकाश छेत्री को ले सकता हूँ, क्योंकि हमारे पास ना ऑलरेडी दो राइट आर्म ऑफ स्पिनर तो है इस टीम से भी, ठीक है। एम बसपोर है हमारे पास, आर मलिक है। तो ये रहेगा मेरा फिलहाल अपडेट। मैं इस मैच का एंड फ्यूचर मैचेस का अपडेट टेलीग्राम पे देने वाला हूँ, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू यार, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे।